सब भी खबरों से जुड़ी किसे भी छोटी या बड़ी अपडेट को पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल खबरी चौखट को और किसे भी नोटिफिकीशन को पाने के लिए बैल आइकन को दबाना ना भूलें क्योंकि हम रखते हैं चपपे चपपे पर नज़र हुई है दर्ती पर कई ऐसे रहस्यमाई जगा हैं जिसके बारे में बहुत ही कम लोग जानते हैं आज हम आपको ऐसी ही एक अनोखे गाउं के बारे में बताने जा रहे हैं जिसके बारे में कहा जाता है कि वहाँ जोबी गया कभी वापस लौट कर नहीं आए इस रहस्यमाई की डर की वज़े से इस जगा पर कोई भी आता जाता नहीं है उचे उचे पहाडों के बीच छिपे इस गाउं में सफेद पत्थरों से बने करीब 99 तैखाने नुमा मकान है बता दें कि इसमें स्थान्य लोगों ने अपने परीजनों के शब दफनाए थे इन में से कुछ मकान तो चार मंजल से भी जादा हैं जी हाँ ऐसा कहा जाता है कि इन कबरों को सोल्वी शताबदी में बनवाया गया था यह एक विशाल कबरिस्तान है कहते हैं कि हर इमारत का परिवार से संबंदिद है जिसमें सिर्फ उसी के परिवार के सदस्यों को दफनाया जाता है बता दें आपको कि इतना ही नहीं इस जगा को लेकर स्थानिय लोगों के बीच तरह तरह की मान्यता है उनका माना है कि इन जोपडियों जैसी इमारतों में जाने वाला कभी लौट कर नहीं आता हाला कि कभी कबार प्राइटक इस जगा के रहस्यों को जानने के लिए आते रहते हैं ऐसे मैं आपको बता दें कि इस जगा तक पहुँचने का रास्ता भी बेहद ही मुश्किल है इसे मैं आपको बता दें कि इस जगा तक पहुँचने का रास्ता भी बेहद मुश्किल है पहाडियों के बीच तंग रास्तों से होकर यहां पहुचने में करीब 3 गंटे का समय लग जाता है यहां का मौसम भी हमेशा खराब रहता है जो सफर के लिए एक बहुत बड़ी रुकावट हो जाती है बता दें कि ऐसा कहा जाता है कि कबरों के पास नावे भी मिलती है स्तान्य लोगों के बीच नाव को लेकर मानेता है कि आत्मा को स्वर्ग तक पहुचने के लिए नदी पार करनी होती है इसलिए शवो को नाव पर रखकर दफनाया जाता है बता दें कि पुरात वीदो को यहां हर तैकाने के सामने एक कुवा भी मिला है जिसके बारे में कहा जाता है कि लोग अपने परीजनों को यहां दफनाने के बाद कुवे में सिक्का फैकते थे अगर सिक्का तले में मौझूद पत्थर से टकराता है तो इसका मतलब होता है कि आत्मा स्वर्ग तक पहुच गई है बेराल ये था इस दुनिया का सबसे रहसे मही गाउं खबरी चौकट की रिपोर्ट